आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे yes bank और साथ में ही वोडाफोन आइडिया को भी डिस्कस करेंगे। इस समय स्टॉक देखें तो 17 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। Yes Bank बिल्कुल शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग पर्पज से हमने कहा कि इग्नोर करेंगे, अगर लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव नहीं हो तो बिल्कुल इस समय इग्नोर करें। और एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करके डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहें तो अकाउंट ओपन कर लेंगे। कुछ भी न्यूज़ नहीं दिख रहा है। Yes Bank यहाँ देखेंगे तीन दिन पहले की न्यूज़ है कि ईसॉप के through nine lakh thirty thousand eighty four share जो है अपने एम्प्लॉय को अलॉट करें एज अ बोनस। और ईसॉप शायद आप लोगों को पता होगा, CRISIL has upgraded its long term rating on tier two bond and infrastructure bond of Yes Bank to. यहाँ देखेंगे तो क्रिसिल के रेटिंग भी जो है वो पॉजिटिव होते हुए दिखा है, डिलीवरी आउटस्टैंडिंग है, बट जो ट्रेंड है वो काफ़ी कंसोलिडेट है पिछले वन ईयर से। बीच में थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी रही भी, लेकिन अगेन कंसोलिडेट है। यहाँ देखेंगे तो एक बार नियर अराउंड ट्वेंटी के लेवल को ब्रेकआउट करे तो ये सभी नॉइज खत्म होंगे और बड़ा ट्रेंड के तरफ दिखेगा जब स्टॉक में थर्टी टू से फिफ्टी प्लस तक के लेवल्स दिखेंगे। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर एक ब्रेकआउट का वेट करेंगे, लॉन्ग टर्म ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो पोजीशन बनाए रखेंगे। वोडाफोन में कल देखेंगे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में नाइन परसेंट की तेजी दिखी है और हर तेजी या गिरावट के पीछे का रीजन होता है। और यहाँ देखेंगे price jump over fund raising report, company के तरफ से हमने देखा था फंड राइजिंग को लेकर के न्यूज़ दिख रही है। F I buying takes the stock to its best, मतलब एफ आई के तरफ से कुछ फंड आते दिख सकता है और अगर कंपनी को बंद होनी होती तो हो गया होता, ये फंड रेज तो होना ही है, आज नहीं तो कल। और यहाँ अगर आप देखेंगे तो 24 बिलियन रुपीज इस स्टॉक के बिल के अंदर जो है 240 करोड़ रुपया फंड रेज होते हुए दिख सकता है। इसके अलावा जो डिलीवरी आउटस्टैंडिंग है पिछले शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग का और जो Yes Bank है उसके कंपैरेटिव भी चाहेंगे तो ये एक टेक्निकल ट्रेंड को भी ब्रेकआउट कर रहा है और इसमें एक्सपेक्टेशन सोलह बीस तक का दिख सकता है, सिक्सटीन ट्वेंटी तक का। तो Yes Bank के कंपैरेटिवली आप आइडिया वोडाफोन के अंदर एक अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर सकते हैं।